पिछले डेढ़ साल में मेरे को एज ए डॉक्टर ये समझ आया कि हम कभी ज़िंदगी कुछ प्लान नहीं कर सकते। तो आज जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ ये भी कुछ प्लान्ड नहीं है, बट कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स हैं जिसने मेरे को गाइड किया मेरी लाइफ में। आ, मैं Endocrinologist हूँ और एक आर्मी ऑफिसर का बेटा हूँ, तो मेरी कोई शिक्षा छः स्टेट्स और छः स्कूल्स में हुई है। एकेडमिक्स में तो मैं देश में और विदेश में लेक्चर्स देता हूँ। एक नेशनल्स फुटबॉल प्लेयर रह चुका हूँ केंद्रीय विद्यालय संगठन के लिए, बेस्ट एथलीट रह चुका हूँ। मैं लॉन टेनिस चैंपियन हूँ आईएमए का। तो मुझे लाइफ में जो सिखाया वो मैं आप सबसे शेयर करना चाहता हूँ। तो सबसे पहले जो मुझे लगता है कि हमें कभी अपनी धरोहर या फिलॉसफी जो इंडियन इथोस है उसको भूलना नहीं चाहिए। तो सबसे पहले मैं बोलूंगा, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। ये श्लोक कितने साल पुराना है मुझे पता नहीं, मगर आप सोचो कि जिसने भी लिखा होगा उसने विश्व के लिए शांति के लिए संदेश भेजा होगा। दूसरी चीज जो मुझे याद आती वो है वासुदेव कुटुंबकम। कहते हैं कि ये महाउपनिषद का एक श्लोक है और 3000 साल पहले, 2000 साल पहले हिंदुस्तान में जो ऋषि मुनि थे उन्होंने बोला कि पूरी दुनिया जो है एक फैमिली है और हम जो है आजकल अपने बाउंड्रीज में सीमित रह जाते हैं। और एक जो मेरे दिल के बहुत ही करीब है वो है जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। नेपाल ने अपने झंडे में इसको लिखवाया, श्लोक हमारा है मगर उन्होंने लिखवाया, हम क्यों नहीं फॉलो करते इसको? आप लोग जो यंगस्टर्स हैं, अगर आप प्राउड नहीं होगे अपनी धरोहर का, हिंदुस्तान का, सत्रह सौ सन 1700 के आसपास हिंदुस्तान 25% कंट्रीब्यूट करता था वर्ल्ड जीडीपी को, जितना शायद अमेरिका और चाइना अभी नहीं करता, और हमको पता तक नहीं क्योंकि हमारी हिस्ट्री नष्ट हो गई। ऐसा कहते हैं कि तक्षशिला जब जलाई गई थी, जो लाइब्रेरी महीनों लग गए थे उसको जलने में, तो आप सोचो कितनी डिस्ट्रॉय हुई हमारी जो धरोहर है, मगर हमको ये सब याद रखना है। तो ये तो हो गई कुछ चीजें जो मैं आपको बताना चाहता था। कुछ चीजें बताना चाहता हूं आपकी लाइफ के लिए। अब जैसे मैंने बोला मेरे फादर आर्मी में थे, तो उनका एक, जब मैं बड़ा हो रहा था तो मुझको एक चीज बोलते थे कि the more you sweat in peace the less you bleed in war. जितना आप परिश्रम, मेहनत आप उस समय करोगे जब आपके पास समय है, तो जब समय का अभाव होगा या एग्जाम्स आएंगे या कोई डेडलाइन आएगी, उतना आप अच्छा परफॉर्म करोगे। तो ये तो हमने अभी पैंडेमिक में भी देख लिया। जो लोग फिट थे, प्राणायाम करते थे, योग करते थे, जैसा पैदल चलते थे, वो जल्दी रिकवर हुए उनके जिनके भाई डायबिटीज थी, अनकंट्रोल्ड डायबिटीज थी। तो ये इससे ये सीख मिली हमको।
दूसरा, जॉन एफ केनेडी, केनेडी साहब का एक कोटेशन है, ask not what you can, ask not what the country can do for you, ask what you can do for your country. यदि हम सोच के बैठ जाएंगे कि भाई देश ही हमको देता रहा और हम क्या देश के लिए करेंगे, ये नहीं सोचेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा। और एक आईएमए का क्रीडो है, जब भी ऑफिसर इंडियन मेडिकल अकेडमी से बाहर निकलता है तो उसको वो बताया जाता है, the safety honour and the of the country comes first. Safety, honour, welfare of the country comes first always and every time. The safety honour of the men you command, भाई ये कॉर्पोरेट्स के लिए भी है। यदि मैं किसी डॉक्टर हूं और मेरी क्लिनिक में कुछ लोग हैं तो उनकी सेफ्टी देश के बाद उनकी सेफ्टी आएगी। Your own safety comes last every time and everywhere. तो आपको यदि सोचोगे आप देश को सर्वोपरि मान के चलोगे तो ही आप देश का फायदा कर पाओगे। मैं जब डायबिटीज के मरीज को कुछ समझाता हूं या मोटापे के मरीजों को कुछ समझाता हूं तो दो तीन कबीरदास के मुहावरे जरूर बताता हूं। अब आप सोचो ये कोई साढ़े पांच सौ साल पहले कबीरदास जी बोल के गए थे और आज वो इतना वैलिड है और उस पे जो कितनी किताबें लिखी होंगी, चाहे वो सीक्रेट की बात कर लो या seven habits of successful people की बात कर लो, जो कि मल्टीपल मिलियन लोग पढ़ चुके हैं, बेस्ट सेलर्स रहे हैं, मगर उस अनपढ़ उस व्यक्ति ने जो बताया वो कितना जरूरी था। तो सबसे पहले हम बात कर रहे थे कि अभी जो पैंडेमिक में चिंता है और डिप्रेशन है, तो उन्होंने बोला चिंता ऐसी डाकनी काटी करेजा खाए, वैद्य बेचारा कहाँ क्या करे, कहाँ तक दवा खिलाए। तो जो स्ट्रेस है वो आपकी बॉडी को अफेक्ट करती है, उसी से स्ट्रेस से हार्मोन कॉर्टिसोल बढ़ता है, डायबिटीज होती है, ओबेसिटी होती है। फिर उन्होंने बोला धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा ऋतु आए फल होए। आम हम चाहते हैं कि सब कुछ जल्दी हो, जल्दी अमीर हो, जल्दी वजन घटे, जल्दी शुगर घटे, जल्दी बच्चे बड़े हो, ये सब पॉसिबल नहीं है। और आजकल फास्ट फूड कल्चर है तो वो तो और भी खराब है। तो ये सब चीज़ें मैं आप सबसे शेयर करना चाहता था। अंत में एक चीज़ बोलूँगा, शहीद कर्नल एम एन राय साहब जो जिनको शहादत हुई थी श्रीनगर में, उनका आखिरी व्हाट्सएप जो मैसेज था वो बताना चाहूँगा। उन्होंने बोला था कि इतनी शिद्दत से निभाओ अपना किरदार इस जिंदगी में कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजती रहें। तो आप अपनी लाइफ ऐसे जियो कि आप जब चले भी जाओ तो लोग बोलें कि क्या जिंदगी जी उसने।